हेलो दोस्तों, Bihar police mobile squad constable का रिजल्ट जारी कर दिया गया है आज के डेट में 29 मई 2020 को। सीएसबीसी के वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट पर क्लिक करना है। यह जो वैकेंसी था ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के अंतर्गत विज्ञापन संख्या जीरो चार दो हज़ार उन्नीस के अंतर्गत चार सौ छियानवे पदों पर वैकेंसी आई थी और यह एग्जाम जो लिया गया था दो फरवरी 2020 को। चलिए इस रिजल्ट को डाउनलोड करते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको डाउनलोड करने में किसी प्रकार की समस्या आ रही है तो टेलीग्राम से भी आप रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर पीडीएफ सेंड कर दिए हैं। दोस्तों रिजल्ट डाउनलोड हो गया है। सबसे पहले यहाँ पर वैकेंसी के बारे में डिटेल्स दिया हुआ है, कितना पद था और कब एग्जाम लिया गया था। रिजल्ट डाउनलोड करने के बाद आपको करना क्या है कि यहाँ पर सर्च का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करना है और इसमें आपको अपना रोल नंबर देना है। रोल नंबर देने के बाद सर्च कीजिएगा। अगर आपका इसमें सिलेक्शन हुआ है तो सर्च करके आपका रोल नंबर आ जाएगा। तो सभी सफल अभ्यर्थियों को ढेर सारी शुभकामनाएं अगले चरणों के लिए। अब आपसे यहाँ पर फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा, इसके बाद मेरिट लिस्ट बनेगा। चलिए डिटेल्स देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर वैकेंसी के बारे में दिया हुआ है और इसके बाद एग्जाम डेट से रिलेटेड दो फरवरी 2020 को रविवार को एक पाली में एग्जाम लिया गया था। टोटल जो स्टूडेंट फॉर्म फिलअप किया था सैंतीस हज़ार सात सौ इकहत्तर और एग्जाम में जो अपीयर हुआ है उनतीस हज़ार तिहत्तर स्टूडेंट, जिसमें पाँच गुना वैकेंसी का रिजल्ट इसमें दिया हुआ है। यहाँ पर आप देख लीजिए फिजिकल टेस्ट कब तक आयोजित होगा, तो यहाँ पर दिया हुआ है। शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन कोरोना संक्रमण की स्थिति के दृष्टिगत यथोचित समय पर किया जाएगा। इसकी तिथि तथा स्थान की सूचना समाचार पत्रों एवं परिषद की वेबसाइट पर प्रकाशित की जाएगी। तो शारीरिक दक्षता परीक्षा जो होगा कोरोना संक्रमण की स्थिति के दृष्टिगत यानी ध्यान में रखते हुए यथोचित समय पर किया जाएगा और इसकी जानकारी आप लोगों को न्यूज़पेपर और वेबसाइट पर दे दिया जाएगा। तो एक महीना पहले फिजिकल टेस्ट से पहले आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी। एडमिट कार्ड फिजिकल टेस्ट का जारी होगा, फिर आपको फिजिकल टेस्ट में अपीयर होना है। अब यहाँ पर वैकेंसी के बारे में दिया हुआ है किस कैटेगरी में कितना वैकेंसी था। टोटल जो वैकेंसी था चार सौ छियानवे। अब यहाँ पर किस कैटेगरी से कितना स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है यहाँ पर दिया हुआ है। कट ऑफ नहीं जारी करता bihar police, जितने भी एग्जाम लेता है किसी में भी रिटर्न एग्जाम का कट ऑफ नहीं बताता है कितना पर सिलेक्शन हुआ है। यहाँ पर जो है कैटेगरी वाइज वैकेंसी के अनुसार स्टूडेंट का जो सिलेक्शन हुआ है इसकी जानकारी यहाँ पर दिया हुआ है। अब यहाँ पर जो है रोल नंबर यहाँ से शुरू है, तो यहाँ पर सर्च करके आप अपना रोल नंबर देखकर रिजल्ट चेक कर सकते हैं, नहीं तो आप इस तरह से सीरियल से मिला सकते हैं। यहाँ पर मेरिट वाइज रोल नंबर नहीं है, सीरियल अनुसार दिया हुआ है। अब नीचे में जो है इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है फिजिकल टेस्ट से रिलेटेड कौन सा डॉक्यूमेंट आपको फिजिकल टेस्ट में लेकर जाना है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। यहाँ पर रोल नंबर समाप्त होता है। अब यहाँ पर दिया हुआ है फिजिकल टेस्ट से रिलेटेड सीएसबीसी के वेबसाइट पर फिजिकल टेस्ट का एडमिट कार्ड जारी होगा, डाक द्वारा नहीं भेजा जाएगा। एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड करना है, फिर फिजिकल टेस्ट में अपीयर होना है। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट भी आपको लेकर जाना है, तो यहाँ पर दिया हुआ है शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी के अवसर पर सभी अभ्यर्थी निर्दिष्ट समय पर अपने प्रवेश पत्र तथा अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र पावती की छायाप्रति के अतिरिक्त निम्नांकित मूल प्रमाण पत्रों तथा उनकी एक सेट छायाप्रति के साथ उपस्थित होंगे। फॉर्म जो आप फिलअप किए हैं, जो फॉर्म का फिलअप करने के समय जो फॉर्म आप प्रिंट करके रखे थे वह भी आपको लेकर जाना है। इसके अलावा एक आपको फोटोयुक्त पहचान पत्र जिसमें हो गया आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, और इसमें ड्राइविंग लाइसेंस मूल आपको लेकर ही जाना है क्योंकि यह ड्राइवर से रिलेटेड एग्जाम था तो इसमें ड्राइविंग लाइसेंस आपसे मांगा ही जाएगा। फॉर्म भरते समय भी आपको जानकारी देना पड़ा होगा ड्राइविंग लाइसेंस का। इसके बाद इंटरमीडिएट लेवल पर यह फॉर्म फिलअप करवाया गया था तो इंटरमीडिएट और मैट्रिक का आपको सर्टिफिकेट, मार्कशीट यह सभी लेकर जाना है। कैटेगरी, जाति प्रमाण पत्र, S C S T, E B C, B C, इन सभी कैटेगरी से अगर आप आते हैं कास्ट सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर बिहार राज्य के गृह रक्षक अगर आप होमगार्ड से संबंधित इसमें फिलअप किए हैं तो होमगार्ड का आपको प्रमाण पत्र देना पड़ेगा। अगर आप फ्रीडम फाइटर से रिलेटेड है तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको जमा करना पड़ेगा। तो यह सभी सर्टिफिकेट आपको लेकर जाना पड़ेगा। अब यहाँ पर दिया हुआ है सभी योग्य उम्मीदवारों को विज्ञापन संख्या जीरो चार दो हज़ार उन्नीस में वर्णित सभी शर्तें प्रावधानों को पूर्णतः पालन करना अनिवार्य होगा। जिस समय वैकेंसी आई थी, वैकेंसी के समय जो भी एडवर्टाइजमेंट आया तो उसमें जो भी डिटेल्स दिया हुआ है उन सभी निर्देश को आपको पालन करना होगा। यह सभी जानकारी यहाँ पर दिया हुआ। अब यहाँ पर डॉट आप लोगों को होगा कि फिजिकल टेस्ट इसका कब तक शुरू होगा। तो फिजिकल टेस्ट शुरू होने से पहले एक महीने पहले आपको सूचित कर दिया जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस आ जाएगा, समाचार पत्र के माध्यम से भी। एडमिट कार्ड जो दिया जाता है बीस से इक्कीस दिन पहले फिजिकल टेस्ट से। फिजिकल टेस्ट जो हो सकता है जून के लास्ट नहीं तो जुलाई में यह शुरू हो सकता है। बिहार पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट जो है कुछ ही दिनों में उसका भी रिजल्ट आ जाएगा।